हाय फ्रेंड्स, मैं manoj kumar स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल biology guru ji में। फ्रेंड्स, हम लोग यूपी टीजीटी पीजीटी बायोलॉजी की प्रिपरेशन कर रहे हैं। उसी सीरीज में आपकी प्रैक्टिस के लिए एक और कदम आगे बढ़ाते हुए हम एक और वीडियो लेक्चर्स आज लेके आए हैं। माफ़ करना दोस्तों, मैं बहुत दिनों बाद आपसे रूबरू हो पा रहा हूं क्योंकि मैं कुछ इम्पोर्टेंट फंक्शन में बिजी था। ओके, तो चलो अब मैं दोबारा उसको स्टार्ट कर रहा हूं और उस अपनी जो lecture series GRB objective biology means zoology और बॉटनी दो सीरीज में लगातार कंटिन्यू पैरेलल वर्क कर रहा था, उसी को लगातार आगे बढ़ाते हुए मैं फिर आपकी प्रिपरेशन में हेल्प करने के लिए आ गया हूं। तो दोस्तों चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं और आज का जो टॉपिक है वो आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में, जो कि है एनिमल हस्बेंड्री। आपको पता है यूपी टीजीटी पीजीटी बायोलॉजी दो, अ, 2016 और 2020 वाली वैकेंसी भी आ गई हैं। 2016 वाली का एग्जाम होना बाकी है, वो भी होगा, और 2020 की जो है यूपी टीजीटी पीजीटी दोनों की न्यू वैकेंसीज आ गई हैं, उनके फॉर्म पड़ने लगे हैं। तो आप उनके लगातार जो है टच में रहिएगा और अपनी प्रिपरेशन को शार्प करते रहिएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लेक्चर, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपकी स्क्रीन पे आपके सामने दिखाई दे रहा होगा। तो चलिए उसी को हम with the help of explanation देखते हैं। Which is one of the earliest animal to be domesticated, domesticated? ऐसा कौन सा एनिमल है जो सब, सबसे पहले डोमेस्टिकेटेड किया गया था, मीन्स पाला गया था, पालतू बनाया गया था। तो वो कैट, ऑप्शन ए कैट हो जाएगा, ऑप्शन बी काउ हो जाएगा, ऑप्शन सी डॉग हो जाएगा और ऑप्शन डी गॉट हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स जो होगा वो डॉग होगा। डॉग ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसको सबसे पहले जो है डोमेस्टिकेटेड किया गया था। ओके, तो चलो यहाँ पे हम थोड़ा सा आपकी प्रिपरेशन के लिए उसको और आप में कॉन्फिडेंस लाने के लिए ऑप्शन के थ्रू भी इनके साइंटिफिक नेम भी आपको क्लियर रहने चाहिए। तो चलो स्टार्ट कर लेते हैं। कैट, कैट जो होती है इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको फेलिस डोमेस्टिका बोलते हैं, फेलिस डोमेस्टिका। काव, काव को बॉस इंडिकस बोलते हैं। साइंटिफिक नेम काव का क्या होता है, बॉस इंडिकस। गॉट, गॉट का साइंटिफिक नेम क्या होता है, तो इसका साइंटिफिक नेम जो होता है वो, अ, गॉट को कपरा कपरा बोलते हैं। Okay, and dog Canis familiaris. Okay, so the right answer of first question is dog. Okay, we come to the next question, that is the closest pets of human beings are. ऐसा कौन सा, आ, पेट है, पालतू जानवर है जो सबसे ज़्यादा ह्यूमन बीइंग के करीब है? तो देखिएगा फ्रेंड्स, ए ऑप्शन की अगर हम बात करें तो cat and dogs, cat and dogs हो जाते हैं। चलो आगे भी देख लेते हैं। Option B dog and sheep हो जाता है, and option C cat and cow हो जाता है, and option D cattle and buffalo हो जाता है। यहाँ पे अगर हम सटीक की बात करें तो कैट एंड डॉग जो है, कैट एंड डॉग ये ऐसा ऑप्शन है जो सबसे ज़्यादा ह्यूमन बीइंग के क्लोजेस्ट, क्लोजेस्ट होता है, उसके सबसे ज़्यादा करीब होता है, क्योंकि हम सबसे ज़्यादा कैट एंड डॉग को पालते हैं। ओके, तो चलिए ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन थ्री की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। In which country the dogs were once worshipped as gods. ऐसी कौन सी कंट्री है जहां पे डॉग्स की पूजा की जाती है एक भगवान की तरह, है ना। जिस तरह से हम लोग भगवान को पूजते हैं उस तरह से वहाँ डॉग की भी पूजा की जाती है। तो वो कंट्री यहाँ पे हो जाएगी option A Italy, Egypt, Greece and Mongolia. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मीन्स इजिप्ट, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Livestock refers to. Livestock एक वर्ड है, है ना, लिव स्टॉक एक वर्ड है, इसका मीनिंग क्या है? तो इसका meaning option A is pet animal, option B की बात करें तो डोमेस्टिक एनिमल, ऑप्शन सी की बात करें pet animal and poultry, and option D की बात करें तो domestic and pest animal. Okay, तो right answer is domestic animal, option B जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। डोमेस्टिक एनिमल उसको हम लोग बोलते हैं तो वो लिव स्टॉक हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन, अ, क्वेश्चन नंबर फाइव जो होता है, क्वेश्चन नंबर फाइव की अगर हम बात कर लें तो ये हो जाएगा the most important livestock of India. तो वो कौन सा हो जाएगा? Most important livestock of India. India का मोस्ट इंपॉर्टेंट लिव स्टॉक कौन सा होता है? कैटल एंड कैट होता है, कैटल एंड एलिफेंट होता है, कैटल एंड डॉग होता है, कैटल एंड बफेलो हो जाता है। तो देखिएगा यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस है, क्योंकि पहले क्लोजेस्ट पूछा था, नियरेस्ट या क्लोजेस्ट पूछा था, बट इस क्वेश्चन में मोस्ट इंपॉर्टेंट लिव स्टॉक की बात कही गई है। तो लिव स्टॉक मीन्स पशुधन जिसको हम बोलते हैं, तो पशुधन में cattle and buffalo means option D इसका राइट आंसर हो जाएगा, कैटल एंड बफलो हो जाएगा दोस्तों। ओके, तो कैट का साइंटिफिक नेम मैं आपको अभी बता चुका हूं, पीछे देखिएगा। डॉग का साइंटिफिक नेम भी मैं आपको बता चुका हूं। एलिफेंट का एलिफस होता है, एलिफेंट का क्या होता है? एलिफस होता है। और बुफेलो का होता है, है ना, बेलबुलस होता है, बुलबुलस, बेलबुलस या बुलबुलस करके होता है इसका। ओके, नेक्स्ट में अगर हम बढ़ते हैं तो देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, the scientific name of zebu. Zebu का साइंटिफिक नेम क्या होता है? तो दोस्तों ये हम बता चुके हैं, ठीक है ना। अगर हम बफेलो को एक बार और रिवाइज कर लेते हैं तो ब्यूबेलस बोलते हैं, ब्यूबेलस ब्यूबेलिस, ब्यूबेलस ब्यूबेलिस बफेलो का साइंटिफिक नेम होता है। और जीबू का पूछा है इन्होंने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स में किसका पूछा है? जीबू का। तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, जीबू जो होता है वो काव को ही बोलते हैं हम लोग। तो काव का साइंटिफिक नेम मैं पीछे आपको बता ही चुका हूँ। काव का साइंटिफिक नेम क्या होता है? बॉस इंडिकस होता है, बॉस इंडिकस। ओके, काव का साइंटिफिक नाम बॉस इंडिकस बोलते हैं, इसको जीबू भी बोलते हैं। आगे देखिएगा गैलस गैलस, इसके ऑप्शन के थ्रू भी हमें बहुत सारी नॉलेज को कलेक्ट करते चलना है, क्योंकि पीजीटी एग्जाम को क्लियर करना आपको रियल में नॉलेज होनी चाहिए। रियल नॉलेज ऑफ बायोलॉजी के लिए अगर आप प्रयासरत रहेंगे तभी आप उसमें कुछ कर पाएंगे, नहीं तो सिलेक्शन होना बहुत ही मुश्किल होगा। तो देखिएगा गैलस गैलस की अगर हम बात करें तो ये हैन का साइंटिफिक नेम होता है, बॉम्बाइक्स मोरी ये सिल्क वॉर्म का होता है, एंड ब्यूबेलस ब्यूबेलस देखिए आ गया यहाँ पे, बफले को, बफेलो का जो साइंटिफिक नेम होता है वो यहीं पे आ गया, देखिएगा ये हो गया ब्यूबेलस ब्यूबेलस। ओके, ये बफेलो का साइंटिफिक नेम होता है। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब milch breed of cattle, cattle की जो मिल्च ब्रीड होती है वो कौन सी है इनमें से? तो option A Deoni, option B Malvi, option C Kangayam, option C D Tharparkar हो जाएगी। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि जो मिल्च ब्रीड, तो क्वेश्चन उठता है कि आखिरकार ये मिल्च ब्रीड क्या होता है, क्योंकि कैटल में तो बहुत सारे जानवर आ जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर मिल्च ब्रीड की बात की गई है तो some breeds of Indian cattle, Indian cattle की कई सारी ब्रीड जो होती हैं उनको डिवाइड किया गया है। तो इंडियन कैटल की अगर हम बॉस इंडिकस की, देखो यहाँ पे जो चर्चा चल रही है, यहाँ पे जो हम कह सकते हैं जो डिस्क्रिप्शन पूरा दिया जा रहा है वो बॉस इंडिकस की बात की जा रही है भाई। और बॉस इंडिकस किसका साइंटिफिक नाम है? तो ये काव यानी जीबू का साइंटिफिक नाम है, जीबू कैटल का। तो देखिएगा जीबू कैटल को थ्री कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। वो कौन कौन सी कैटेगरी हैं ये देख लीजिएगा। पहली होती है मिल्च ब्रीड, दूसरी होती है ड्रॉट ब्रीड, तीसरी होती है जनरल यूटिलिटी ब्रीड। एक बार मैं रिपीट कर रहा हूं, उसको ध्यान दीजिएगा आप लोग। मिल्च ब्रीड होती है, ड्रॉट ब्रीड होती है एंड जनरल यूटिलिटी ब्रीड होती है। ओके, तो चलिए हम यहाँ पे आपको जो क्वेश्चन में आता जाएगा उसको एक्सप्लेन करते जाएंगे। आप बिल्कुल टेंशन फ्री रहिएगा कि हमें मिल्च ब्रीड नहीं आती है, ड्रॉट ब्रीड नहीं आती है, जनरल यूटिलिटी ब्रीड नहीं आती है। फ्रेंड्स अगर आपने हमारे पुराने वीडियो देखे हैं तो उनको भी रिवाइज करते रहिएगा, और अगर नहीं देखे हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करो। जितने ज़्यादा सब्सक्राइबर होंगे हमारा मोटिवेशन उतना ज़्यादा होगा और मैं आपको लगातार ये सीरीज प्रोवाइड कराता रहूँगा। तो देखिएगा यहाँ पे आ जाते हैं, मिल्च ब्रीड को याद करने की एक सिंपल सी ट्रिक है, याद ध्यान दीजिएगा। मिल्च ब्रीड को याद करने की एक ट्रिक है, आप सुन लीजिएगा। गिर, देवनी, साहिवाल, रेड सिंधी मिलती है। यहाँ से ऐसे करके याद कीजिएगा, गिर देवनी, गिर देवनी, साहिवाल, रेड सिंधी मिलती है। तो अब देखिएगा, गिर हो गई एक वैरायटी, देवनी हो गई एक वैरायटी, तो मिल्च ब्रीड जो हो गई देवनी, तो देवनी यहाँ पे आ गया। चलो हम इसको टिक कर लेते हैं, आगे इसको हम एक बार आपको सभी बता देते हैं। गिर हो जाती है, मिल्च ब्रीड में कौन कौन सी आती हैं, गिर आती है, देवनी आ जाती है, साहिवाल आ जाती है, रेड सिंधी, और मिलती है से मतलब हो जाएगा मिल्च, मिलती है से क्या सेंस हो जाएगा, मिल्च। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके कई तीन ऑप्शन और हैं, वो आगे आएंगे, हम बताएंगे। मिस मालवी, कंगायम एंड थापरकर, ये भी इन्हीं तीनों ब्रीड के एग्जाम्पल में से आएंगी। तो किसमें कौन सी आ रही है ये आगे ऑप्शन के थ्रू मैं बताता हूँ। नेक्स्ट देखिएगा question number eight, Hallikar. Hallikar is drought breed है, मिल्च ब्रीड है, जनरल यूटिलिटी ब्रीड है। तो देखो दोस्तों यहाँ पे तीनों ब्रीड आ गई हैं। बॉस इंडिकस यानी जीबू को तीन ब्रीड में डिवाइड किया गया है। पहली ब्रीड है ड्रॉट ब्रीड, दूसरी ब्रीड है मिल्च ब्रीड, तीसरी हो जाती है जनरल यूटिलिटी ब्रीड। ओके, तो चलो हलीकर की अगर हम बात करें तो हलीकर के लिए एक सिंपल सी ट्रिक और हमने बनाई हुई है, उसको भी आप सुन लोगे। तो देखिएगा, डीएम, डीएम ने, डीएम ने हमसे कहा, डीएम ने हमसे कहा अमृत, डीएम ने हमसे क्या कहा, अमृत कहा। तो ये लिख गई हमारी ट्रिक, देख लीजिएगा, डीएम ने हमसे कहा अमृत। अब देखिएगा, डी से तो हो जाएगी ड्रॉट ब्रीड, एम से हो जाएगी मालवी, और एन से हो जाएगी नागेरी, और एच से हो जाएगी हलीकर, के से हो जाएगी कंगायम, और ए से हो जाएगी अमृत महल। एक बार मैं दोबारा रिपीट करे दे रहा हूँ, हलीकर की जो होती हैं वो पांच वैरायटी हैं, पांच ब्रीड दी गई हैं हलीकर की, है ना, सॉरी ड्रॉट की पांच ब्रीड दी गई हैं यहाँ पे। तो पांच ब्रीड के नाम सुन लीजिएगा, मालवी, नागेरी, हलीकर और कंगायम एंड अमृत महल। डीएम ने हमसे कहा अमृत, बस याद कर सकते हो इसके थ्रू। तो चलिए अब हम देख लेते हैं, तो इसका राइट आंसर हलीकर जो है कैसी ब्रीड हो जाएगी, हलीकर जो है वो ड्रॉट ब्रीड में आ रही है भाई। तो ये हो गया इसका right answer, Hallikar drought breed में आ रही है। Okay, next question, Ongole cattle is the general utility of breed. Ongole cattle जो है वो जनरल यूटिलिटी ब्रीड ऑफ कहाँ की है? क्वेश्चन ये हो गया कि ये पाई कहाँ जाती है ओंगोली कैटल। तो ओंगोली कैटल जो होती है वो आंध्र प्रदेश में पाई जाती है। ओंगोली कैटल कहाँ पे पाई जाती है? ओंगोली कैटल ये आंध्र प्रदेश में पाई जाती है। अब देख लीजिएगा, ओंगोली कैटल जो है इन्होंने खुद ही बता दिया है भाई, ओंगोली कैटल जो जनरल यूटिलिटी ब्रीड है, यहाँ से भी आप तैयार कर सकते हो। Ongole cattle general utility breed है। जनरल यूटिलिटी ब्रीड में कौन-कौन सी आ जाती हैं एक बार सुन लीजिएगा आप। ओंगोली, हरियाणा, कंकरेज, थापरकर। ओंगोली, हरियाणा, कंकरेज, थापरकर, ये चारों वैरायटियां जनरल यूटिलिटी ब्रीड से बिलोंग करती हैं। Next question number 10, dual breed variety of cattle is. Dual breed variety of cattle कौन सी होती है? तो ड्यूअल ब्रीड वैरायटी जो है वो हो जाएगी। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 9 का राइट आंसर डी वाला हो जाएगा। आगे हम बढ़ते हैं तो ड्यूअल ब्रीड क्वेश्चन नंबर 11 पे dual breed variety of cattle is Ayrshire, Ayrshire हो जाएगी, एरिसायर ब्रीड हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, which of the following countries is lowest in milk yield per cow. कौन सी ऐसी कंट्री है जो lowest in milk yield per cow, ठीक है ना, एक गाय के हिसाब से बहुत ही कम दूध है ना, एक गाय बहुत ही कम दूध देती हो, ऐसे करके कौन सी वैरायटी किसमें सबसे ज़्यादा ऐसी कौन सी कंट्री है जिसमें अगर पर काउ का निकाला जाए तो बहुत ही कम मिल्क निकलता है, तो वो हो जाती है यहाँ पे इंडिया। इंडिया में जो है वो यहाँ पे सबसे कम दूध देने वाली गाय पाई जाती हैं। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाता है, match the breeds of cattle given under column 1 with the place of their origin listed under column second. देखिएगा इसका अगर हम बात करते हैं तो डायरेक्ट हम आपको ऑप्शन पे ले चलते हैं और इसका ऑप्शन हो जाता है ए, ऑप्शन ए हो जाता है और इसका राइट आंसर यही है। इसको अगर हम थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देते हैं तो देखिएगा ए, ए का एस मीन्स अमृत महल। अभी हमने अमृत महल आपको बताई थी, अमृत महल, तो अमृत महल जो होती है वो ड्रॉट एक वैरायटी है, ड्रॉट की है। तो देखिएगा अमृत महल जो है एस हो जाएगा इसका, चिकमंगलूर एंड चित्रदुर्ग डिस्ट्रिक्ट में पाई जाती है। ओंगोली, ओंगोली जो वैरायटी है वो अभी हमने बताया था जनरल यूटिलिटी ब्रीड्स की एक वैरायटी है और ये जो है वो नेल्लूर एंड गुंटूर डिस्ट्रिक्ट में पाई जाती है, नेल्लूर एंड गुंटूर डिस्ट्रिक्ट में पाई जाती है। ओके, और देखिएगा आगे बात करते हैं तो खिलाड़ी, खिलाड़ी ब्रीड वो किससे संबंधित है, कहाँ से है, तो ये जो है सतारा एंड सोलापुर, मध्य प्रदेश में है सतारा, ठीक है ना, सतारा एंड सोलापुर डिस्ट्रिक्ट में पाई जाती है। ओके, नेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं तो इसका हो जाएगा हलीकर। तो हलीकर आपको पता है ये हसन एंड तुमकर डिस्ट्रिक्ट में पाई जाती है। तो ओके, I hope यहाँ पे ये क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे आपको। चलो हम इसके नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर 13 को ले लेते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये, और ये कई सारे एग्जाम में लगातार पूछा गया है। National Dairy Research Institute is situated in, National Dairy Research Institute कहाँ पे है? तो ये करनाल में है। ऑप्शन ए पटना है, ऑप्शन बी करनाल है, ऑप्शन सी मथुरा है एंड ऑप्शन डी लखनऊ। तो इसका राइट आंसर करनाल हो जाएगा, उसको याद रखिएगा। नेक्स्ट में देखते हैं super ovulation and embryo transplantation are meant for improving. Super ovulation and embryo transplantation are meant for improving हो जाएगा। Super ovulation and embryo transfer ये किसके लिए किया जाता है? तो ऑप्शन ए प्लांट हो जाएगा, पोल्ट्री हो जाएगा, लिव स्टॉक हो जाएगा, ह्यूमन रेस हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लिव स्टॉक, यानी जानवरों के हर्ड साइज को, ग्रुप को बढ़ाने के लिए इसका यूज किया जाता है। ओके, सुपर ओव्यूलेशन का। नेक्स्ट में बढ़ते हैं हम क्वेश्चन पे। तो एसर्शन एंड रीजन वाला है, पीजीटी में कुछ क्वेश्चन इस तरह के भी आ जाते हैं, तो देखिएगा। Cattle breed can be improved by, cattle breed जो होती है ये इम्प्रूव की जा सकती है, cattle breed is improved by, चलो एक बार थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। ओके, कैटल यहाँ पे इसको देख लेते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा कैटल ब्रीड जो होती है वो improved by super ovulation and embryo transplantation, बिल्कुल सही है भाई। आगे देखिएगा रीजन इसका क्या है, super ovulation in high milk yielding cow is induced by hormonal injection. तो super ovulation in high milk yielding cow, super ovulation जो होता है हाई मिल्क यील्डिंग काउ में is induced by hormonal injection. Okay, तो यहाँ पे जो है वो अगर हम सही से देखें तो मुझे लगता है ऑप्शन ए को दोबारा देख लेते हैं, cattle breed can be improved by super ovulation. Okay, तो इसकी जो है वो ऑप्शन बी सही होना चाहिए, both A and R are true but R is the correct explanation, R is the not the correct explanation, B वाला इसका सही हो जाएगा भाई। ओके, मीन्स क्या होगा कि दोनों सही है, एसर्शन भी सही है और रीजन भी सही है, लेकिन रीजन जो है वो एग्जैक्ट एक्सप्लेन नहीं कर रहा है एसर्शन को। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। And the best milk breed in world, world की बात हो रही है भाई, ध्यान दीजिएगा, best milk breed in world is Holstein Friesian, Holstein Friesian हो जाएगा इसका राइट आंसर। देखो भाई ध्यान दीजिएगा, एक्चुअल में आपको पता है हम इन सबको याद कर चुके हैं, देवनी है, सिंधी है, चितगोंग है, होलिस्टिन फ्रेशियन, ये सभी जो है काव की वैरायटी के नेम है। तो होलिस्टिन फ्रेशियन जो है वो एक एग्जोटिक ब्रीड है, बाहर की ब्रीड है, लेकिन ये मिल्क बहुत ज़्यादा देती है, तो वही यहाँ पे पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मल्टीपल, देखिए ये फिर आ गया है एम ओ ई टी, मल, पहले तो इसकी फुल फॉर्म आपको याद होनी चाहिए, multiple ovulation and embryo transfer. Actual में जब किसान के पास में आ, अपना डेयरी फार्म को मैनेज करने के लिए जानवरों के झुंड को बढ़ाना होता है, उसकी साइज को इंक्रीज करना होता है, बढ़ाना होता है, तो वो इस टेक्निक को यूज करता है। इसमें क्या होता है, मल्टीपल ओव्यूलेशन एम्ब्रियो ट्रांसफ़र, इसमें वो काव को इंजेक्शन के थ्रू ऐसे हार्मोनल इंजेक्शन एफएसएच का दिया जाता है, जिससे उसमें सिक्स टू एट ओवम रिलीज होती हैं और उनको फर्टिलाइजेशन आर्टिफिशियली इंसेमिनेशन करा के उनका एम्ब्रियो को सरोगेट मदर में डाल दिया जाता है, जिससे एक साल में ही छः से आठ जो होते हैं वो काव के जो वो हम कह सकते हैं बफेलो के जो यंग वंस होते हैं वो पैदा किए जा सकते हैं। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट टेक्निक इज, अच्छा ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Fish cultivation, prawn cultivation, hybridization in cattle. Okay, तो इसका राइट आंसर जो है हाइब्रिडाइजेशन इन कैटल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, cryo preservation is done at temperature. Cryo preservation किया जाता है at temperature minus one ninety six degree Celsius पे। तो ये तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है भाई, कई बार मैं बता चुका हूँ पहले भी इसको। Cryo preservation minus one ninety six degree Celsius पे किया जाता है, चिल्ड नाइट्रोजन में, लिक्विड नाइट्रोजन में किया जाता है। ओके, नेक्स्ट देखिएगा, bulls semen is stored in, bulls semen stored किए जाते हैं, तो बुल्स सीमेन जो होते हैं ये स्टोर्ड किए जा सकते हैं किसमें? आइस में भी स्टोर किया जा सकता है बुल्स सीमेन को। तो ओके दोस्तों, तो देखिएगा बहुत अच्छे क्वेश्चन है और जीआरबी अपने आप में ही एक फेमस बुक है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए। तो मैं आपकी एक एक कदम पे हेल्प कर रहा हूँ, तो प्लीज़ दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो वो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब जरूर कर लो। अगर आप टीजीटी पीजीटी बायोलॉजी के लिए प्रयासरत हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ओनली पीजीटी टीजीटी बायोलॉजी के लिए ही नहीं, बायोलॉजी रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट होते हैं वो हमारे चैनल के थ्रू लगातार क्वेश्चंस को डिस्कस किया जाएगा। तो ये एक आपके लिए Practice Set की तरह होगा जो आप अपनी नॉलेज को चेक कर सकते हैं। यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन होते हैं उनको लगाइएगा और उनको एक्सप्लेनेशन सुनिएगा, तो आपको सुनते सुनते ही ये याद हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिएगा, देखो अभी हमने तुम्हें जो बताया था कि एम ओ ई टी को सरोगेट मदर में डाल देते हैं, तो देखिएगा यहाँ पे सरोगेट मदर का ही कॉन्सेप्ट आ गया है। Surrogate mother is used for, surrogate mother किसके लिए यूज की जाती हैं? तो इंडक्शन ऑफ लैक्टेशन के लिए, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन के लिए, आर्टिफिशियली इंसेमिनेटेड फीमेल के लिए, future mother with transplanted embryo. बिल्कुल D is the right option for 20 question. Okay, now we come to the next question and the question number is 21. By deep freezing it is possible to preserve fetuses. Deep freezing के थ्रू कब संभव हो सकता है कि हम फोइटसिस को प्रिजर्व कर सकें? तो अबाउट वन वीक ओल्ड जो फोइटसिस होता है उसको डीप फ्रीजिंग के थ्रू प्रिजर्व किया जा सकता है। ओके, तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन सी हो जाएगा। ने-, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which one is given to increase lactation of cow. कौन सा ऐसा जो है जो काव में लैक्टेशन को बढ़ाने के लिए यूज किया जा सकता है? तो देखिएगा इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा स्टिलवेस्ट्रॉल। स्टिलवेस्ट्रॉल ऐसा हार्मोनल इंजेक्शन है जो किसी भी, अ, कैटल को अगर दिया जाता है तो उसमें लैक्टेशन को बढ़ाया जा सकता है, इंक्रीज किया जा सकता है। ओके, और इसी से रिलेटेड हमारा लास्ट का क्वेश्चन है, hormone used in sterile, sterile cow to induce lactation. Sterile cow होगी लेकिन वो अगर उसमें लैक्टेशन को इंड्यूस करवाना है तो स्टिलबेस्ट्रॉल का उसमें इंजेक्शन दिया जाना चाहिए। तो ओके, आई होप आज का वीडियो लेक्चर आपको पसंद आया होगा। मैं दोबारा माफ़ी चाहूँगा कि मैं इतने दिनों बाद आपसे मिल पाया हूँ, आपके सामने आ पाया हूँ। चलिए, लेकिन देर आया हूँ और दुरुस्त आया हूँ, है ना। देर है लेकिन अंधेर नहीं होगा यहाँ पे। मीन्स आपको लगातार वीडियो मिलने वाले हैं जो कि आपकी हेल्प करेंगे किसमें, आपकी टीजीटी पीजीटी बायोलॉजी में। अभी नोटिफिकेशन दोबारा आएगा, आप लोग उसको फिल कीजिएगा और लगातार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और प्रेस कीजिएगा बेल आइकन को, जिससे जैसे ही नोटिफिकेशन आपको मिले आप हमारे वीडियोज़ को देख पाएँ। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा हमारे मोटिवेशन के लिए। ओके, और आप टॉपिक भी बता सकते हैं जिससे मैं उस टॉपिक के ऊपर जल्दी से जल्दी वीडियो बनाऊं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।